कि हलो दूस्तों तो आचुके हैं आज एक नई वीडियो लेकर के तो मैं फिछले वीडियो में बताया था चंदगूत मौर के बारे में तो अब उसके पुत्र बिंदुसार के बारे में आपको बताएंगे तो बिंदुसार का जन्म कब हुआ था यह कि जन्म कि 340 वीसी इनके पिता कि मैंने आपको पिछली वीडियों थोड़ी स्टोरी बताए थे इसकी तो इसके पिता थे चंदगूत मौर मौर माता हुआ यह हुआ था यह हुआ था दोस्तों कि 73 वी कहिंके आपको 262 मिल जाएगा तो अब चलिए इनकी माता को बताते हैं सधстати दोड़तरा और अब चलिए एक दूसरी माता थी तो इनका पालन प्रोसऑ किस ने किया डू prefers a यह इनकी सोटेली माता थी हलेन मत है लेना है यह नक oluyor कि क्निर नाम था क्या कर ने लिया है का ने लिया है कि इसका दूसरा नाम था कारनेलिया तो अब इसके जो बिन्दुसार का जब जन गुहा था तो उसमें एक छोटी से स्टोरी मैं को बताता हूं कि एक बार चाड़क के ने कि कं धार कर ओंटे जंगूत मौरे के गुरूत है कि लेकिन धर्मगुरू नई थे धर्म भद्रबाभु थे तो अब चाड़क तोफ्हान न परेफिए उनकी पतनि पहुन जाता है किसके पास दूरधरा के पास तो जाना कि पास एक होत उसे लेती हैं तब सकने को और बाहेगा चला गया तब शाड़ा को यह आप नहींifik प्शा लिया तो दुर्धरान का हां मैंने खा लिया तब चाड़के ने कहा कि अब आपको मरना होगा तब दुर्धरान पुछा कि क्यों ऐसा करेंगे आप तो उसने पूरी कहानी बताई कि मैं चादन्रगुप्त मौरे को खाने में थोड़ा-थोड़ा जहर दिया करता था ताकि अगर उस अब समराज के एक राजा चाहिए तो अब क्या हुआ कि इन्होंने तुरंट जो सैनिक होते हैं खड़े बर्ची निकाली उसे उसने लिया और तुरंट गला काटा और पेट चीर करके बिंदुसार को निकाली अब बिंदुसार का नाम बिंदुसार पढ़ा क्यों क्योंकि जो जहर दूर्धरा ने ख़ाया था खाने में उसका असर बिंदुसार फ़ी होने लगा था उसको सरीर पर जगाजगा ध्यर सारे काले काले धब्लके तो ज्सके नाम पर इसके इस मतलब अधर बिंदु 스ार पड़ा तो अब क्या हुआ अब मरकी पर पालनभी इसका करनेलिया ने किया या एक करनेलिया ने क्याय ते रहा ने क्या कि यह अब राजा बन गहें जब रींदु सथे राजा बन गए चले गए आप स रमस्रावन बेल्गोला तो उन्ने मैं नहीं जब मिलते होगी तब यह करनेलिया कि बिढ था किया तुम्हारी माच घ्ime का मैं कि तब इसने बताइब가요 को चाड़GU की थी लेकिन यह नहीं बताया कि काराकिया था हाला कि जाड़क का यदो मिल्म ठीक। कि अगर इसकी मांखा पेट चिर को इसे नहीं निकालते तो मां और बेटे दोनों मर जाते हैं गद्धी के लिए कोई नहीं मिलता तो अब इसने कारण होता है तो बिंदु सार ने दरबार लगाई दरबार लगाई और वहां पर सबको बुलाया सभा में सबको बुलाया चाड़क को भी बुलाया चाड़क खड़े हुए तो वहां पर सब कुछ बताया और चाड़क के से बिना कुछ पूछे चाड़क के कुछ कहना चाहे लेकिन उनकी बात ये सुनना नहीं चाहता था कि अब इसने क्या कि की करूलिया के मतलब बात में आ करके चाड़के को दर्बाद से बाहर निकल ले अब चाड़ा के चले गए राज से बाहर वो अपनी एक कुटिया बना कर रहने लगे पुटिया बना कर लेकिन इनके पास कुछ गुप्तिचर थे यह हमेशा जानकारी लिया करते थे क्योंकि यह जानते थे कि यह ठीक और नहीं है तो यह जानकारी लिया करते थे और बिंदु सार मतलब काफी ज़्यादा दुलारा हो गया था अब इसका एक भाई था इंटियोकस इसका एक भाई था तो इसने एक अपना राजदूत भेजा राजदूत भेजा किसको डाय मेकर्स को डाय मेकर्स जब डाय मेकर्स यहां पर आया तो यह बिंदु सार ने इससे कुछ चीजे इस में सूखी अंजीर था मीठी मद्रा थी और कुछ दार्षनिक थे बिंदु सार ने डाय मेकर्स से कहा कि मुझे यह चीजे आपके जो एंटियोकस जो राजा है उनसे के दिजे को मुझे बिज के डायमेकस एंटियोकस के पांस आता है और फिर बताता है कि उन्हों ने बेंदु सार्व ने यह चीज़े आपसे मांगी है तब इन्हों केवल सोखी अंजीर और मधिरा बिजवाई लेकिन दार्सनिक ने भी धाह יें क्या होता है यह आपको वताजे जूद्र करते हैं तो सोखी अंजीर और मधिरा बिजवदी फिर क्या हुआ अब इनका जीवन जैसे से चल रहता एक बार क्या हुआ कि बिंदू साथ जंगल जाने का planning करते हैं है जंगल जाने का थि यह जंगल जाते हैं और फिर जंगल जा गय चला रहे लेकिन इधर कारण लेया क्या किया था जा झUBै जंगल यहा रहे से करने लिया कुछ अपने अपने भर्रोस्तेमन चैनिे को इनके पीछे लगा दिया था इनके कुछ भर्रोस्तेमन सैनिक थे लिद्दू सार यह पीछे लगा दिया कि जैसे ही तुम्हें मौका मिले बिंदुसार को मार देना अभी यह सैनिक उसी घात में थे और जब बिंदुसार पानी पीने लगे तब इन्होंने पर हमला कर दिया और वो जिस धर्ने में पानी पी रहे थे वह ज़न्ने से नीचे गिर जाते हैं और फिर प्रिल लेकर करें अपने घर जाते हैं जिससे इनका करते हैं पिर इसे कुछ पहचान रहा हूं लेकिन पहचान नहीं बाते हैं लेकिन वो पतनी थी कोण धर्मा इसका नाम था सुभद्ध्रांगी। क कि दूसरा नाम था धर्मा। अप सुभद्ध्रांगी तो महल में लोग जानते थे लेकिन धर्मा वहակ के लोग कहते थे। तो आप सुभांत्रागे नियुक्ष उसके इनको पहचान गाए थी किए तुमे 22 अब दुर्धरा इन्हें ले जाती हैं का ट्रीट्मेंट सब कुछ करती है तो बाद में धर दर यह भी इसको पहचान जाते हैं तो पतनी थी तू कैसे नमेल हो तो बाद में क्या होगा कि यह दोनों कुछ दिनों तक वहां पर बिंदुसार दूर्धरा के मतलब अब धर्मा के साथ रहने लगे तो अब क्या हुआ कि वहां पर रह रहे थे फिर इधर अब सम्राज्ज में क्या हो रहा था कि सम्राज्ज में चाड़क और हेलेना का अपस में राजगद्दी के विशय में खुब विवाद चल रहा था अब जब बिंदुसार थे ही नहीं राजदरबार में तब हेलेना चाड़क के से कहती है कि अब चाड़क के फिर वापस आ जाते हैं क्योंकि अब वहां पर सब कुछ चाड़क अब सब लोग मानते थे लेकिन बिं अब अब बिंदुसार के बच्चे थो च्छोटे छोटे है तो मेरा भाई है उसका है उसका भी बैटे को यहां का राजा बना दो अब चाड़क के दिमाग में यह था कि एगर राजा बनता है तो पुरी सक्ति उसके हाथ में चले जाएगे जिस्से कि वो किया होगा इन कि अब चाड़क के पुर्य सामराजी में अपने गुप्चरों को छोड़ देते हैं अब चन्गुत मुअर्य का सामराज बहुत बढ़ा था मैं बदा था पूर्व में बंगाल साज़कल पस्ची में गुजरा अथा तो अब इतना बड़ा सामराज सा तो लोग ढूडते हैं काफी समय लग जाता है लेकिन नहीं पाते हैं तब फिर बचता है एक छेत्र जो कि था जंगल अब चाड़ा के ने अपने गुपचरों से कहा कि जाओ जंगल को ढूड़ो और जब जंगल ढूड़ने लगे तब उन् जैं तब बिंदु सार ने कहा चलिए अपन अपने समराज चले आते हैं जब अपने समराज आए लिप तब आप यहां पर क्या था कि हिलना से एक बार चाड़क मतलब बात करें तो हिलना ने अंट मिरे भाइक को मेरे मतले बहाई के बेटे को राजा बना दो तो इस यह उं है तो अब क्या हुआ यहां चले आए पीछे क्या हुआ अब इधर धर्मा के पेट में बच्चा था जो कि अब जन्म ले लेता है अब यहां तक इनकी गुपचर पहुच गया थे तो इनको पता था कि यह इनकी पतनी है चारक पता चल गया सब कुछ कि हाँ आपने पतनिक तो इससे पहले आप जाईए जब वहाँ पर सांती हो जाएगी तब आप आईएगा तब चलूंगी तब यह अखेले जाते हैं फिर इधर चाड़क ने अपने जो गुप्चर थो बराबर इधर का संदेश वो लेता रहता और यहां पर जाते भी थे चाड़क है पिर क्या हुआ है अब सुझा मिलते थे सो ब अन्त वफट्र पैदा हूए उसका नाम था अशोक अच्योग तो है अशोक ऑप असोक इस पैदा हुआ तो अब असोक क्या था जंगल का एक्टाज राइस हो राभी नहूंट था वो अमीरों के धन को लूटता और गरीबों में पाड़ देता था तो यह सब चाड़कों को पता था इधर एक दिन क्या हुआ असोक ने बिन्दुसार कहीं सामराज में चोरी करने लिए चल पड़ा अब यहां आया तो यहां पकड़ा गया अब इसकी पेसी हुई पैसी हुई तब बिन्दुसार ने कहा कि अभी तो यह नवालीख है उस्से उसे चोड दिया पिर बाद में क्या हुआ यहाँ पर बिंदुशार और hope कर दो घंट के बताते हैं बिंदुसार को क्या जञ नो है जाड़क के बताते हैं बिंदु सार को बेटा है जो कि जंगल में है तब फिर बिंदु सार इंसोब को राजमर्ण बुला लेते हैं अपनी पत्नी और पुत्र को और असोक को उजन और अर तक्छसिला ऊच्छाट और यह मूт rep अधाइभ थैने तब बिन्दु सारा असोक को उजन और तक्छ सिला का गवर्नर संद तो क्या होता है कि अब यह यहाँ पर आ चुका था और इसका और बिटा था में दूसार का यहां यह सीम है शुसीम क screens का बड़ा पुत्र था और असोग सोटाव है जत दूसरा बर्णब बेंदू सुसीम के थीक बात शोक का जन्म हुआ था कि असोग के करना में समराजουμε धेले प्रचलीत हो हो लोग असोग के बारे में बहुत कुछ जान गए लेकिन तुक रिजानते कि यह अब से जानते थे लेकिन उनी ना कि है लेना वह चाहते थी कि असोक राजा नवनें अब यह चाहते थी सुषीम राजा बने अब इस ने शुषीम और जो हुष मतलब बाकी पुत्रों को मतलब उक्साना शुरू किया तो इससे पहले हम आपको बता दें कि जो बिंदु सार थे वो आजीवक्त संप्रदा को मानते थे कि आजीवक संप्रदा को मानते थे तो आजीवक संप्रदा में क्या होता है कि लोगों का जो विश्वास होता है वो किस्मत के उपर होगा कि हमारे किस्मत में होगा तो मिलेगा नहीं होगा तो नहीं मिलेगा तो ऐसा यह लोग मानने वाले थे यह लोग इस्वर या किसी चीज को नहीं मानते थे कि स्वर्ग नर्ख होता है इस्वर होते हैं ऐसा कुछ नहीं था इनके भागी में होगा तो मिलेगा नहीं होगा तो नहीं मिलेगा ऐसा इन लोगों का मानना था अब बिंदुसार के सव प असोक थे असोक अब हेलेना क्या करती है इन नियान में पुत्रों को असोक के खिलाब भड़काती रहती है और जिसमें बड़ा जो पुत्र था वो था सुसीम सुसीम बड़ा पुत्र था या असोक से बड़ा था यानी की राजगदी इसको मिलने चाहिए लेकिन चाड़ा के और समराज के बहुत सारे लोग चाहते थे कि असोक राजा बने जो की हेलना विल्कुल नहीं चाहती थी और बिंदुसार क्या था कि एक मखली पुत्र नाम के संप्रदाय को मानने वाले लोग थे आजीवक संप्रदाय को मानने वाले लोग थे आजीवक संप्रदाय संप्रदाय को मनने वाले लोग थे इस संप्रदाय में क्या होता है कि लोग किस्मत पर भरसा करते हैं ना कि इस स्वर्पे या स्वर्ग नर्ख पे कि इनका मानना था कि किस्मत में रह singers वांतल तो नहीं मिलेगा च्रवुरे कर्म से भीadece कोई लेना देना देना नहीं था कि सब बिन्दु सार इनसे कि हैं मिले और काफी ज़्यार प्रोभावीत हुए तो अब यह आजवक्त संप्रदा को मानने वाले थे तो यह अपना चले गए इनके इनसे प्रवावित हुए और राज गद्दी सब सामराज सब छोड़ दिये तो अब क्या था यहां पर राजा के लिए भूल लग गई अब क्या था कि अबड़ा पुत्र सुसीम था तब हेलेना ने जोड़ दिया कि सुसीम को राजा बनाया जाए तो अभी हाँ पर अफ्चाड़क के ने इसको बढ़ा बढ़ाया कि तुम्हें राजा बनना है अब यह चालग के हाथ हाथ चला गया क्योंकि जो धर्मा थी धर्मा यहां तक चाड़क के पहले ही पहुच चुके थे और असोग चाड़क के सब आपस में दूसरे को जानने लगे थे तो अब क्या था कि इन निन्याने पुत्रों ने असोग को मारने को कोशिस कई बार की लेकिन नहीं मार सके तो इन्हों ने इसकी माता को निछाना बना अगम अगम कुगा में 99 भाईयों को मार करके उसमें फेक दिया जो कि बिहार में तो अब फेक दिया तो उसके बाद असुक राजा लड़ाना तो कर अक कि अ कि अ कि अब क्या था कि बिंदुसहर का जो मृत्यू पता जाता हैं मृत्यू वह ब बता जाता है 273 ceramic bc ऌहिए आपको 268 भी भी मिलेज़र अगर अपिछन में आपको ये है तो लगाईए अगर ये नहीं है अगर ये है तो ये लगाईए क्योंकि ज्यादा तर लोगों का मनना है कि 273 कुछ लोगों का मनना है हो सकता है आपको यह अप्शन मिल जाए तो आज के लिए इतना ही आई होप आप लोगों के वीडियो अच्छी लगी होगी सब कुछ समझ में आया होगा तो अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो चैनल सब्सक्राइब को लिजिए और आपको वीडियो अच्छी लेगे तो प्